गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो कल से DUSRE TEST MATCH की शुरुआत हो रही है इंडिया वर्सेस इंग्लैंड और वाइजैक में खेला जाएगा। लेकिन team india ke liye अच्छी खबर है, इंग्लैंड के लिए बुरी खबर है और उम्मीद करते हैं कि भाई रिजल्ट भी हमारे फेवर में आए, क्योंकि अच्छी खबर मतलब अगर आई है तो ये होना चाहिए कि DUSRE TEST MATCH में अगर हम जीत जाते हैं तो कम से कम सीरीज़ में हम एक एक की बराबरी करेंगे। सीरीज़ में team India कम बैक करते हुए नजर आएगी। पांच टेस्ट मैचेस की ये सीरीज़ है, ऑब्वियसली बात है मौका मिलेगा, लेकिन आपको क्वालिटी क्रिकेट खेल करके दिखानी पड़ेगी। लेकिन इंग्लैंड के लिए क्या परेशानी बढ़ गई है, भारतीय टीम के लिए क्या अच्छी बात है? सबसे पहले तो आपको बता दें कि जैक लीच जो है वो DUSRE TEST MATCH से बाहर हो गए और जैक लीच का बाहर होना कोई ये मामूली बात नहीं है। कई सारे लोगों को लगेगा क्या हो गया यार, जैक लीच ही तो बाहर हो गए, क्या हो गया, इसकी बात नहीं है। आपको अब याद होगा जिस तरीके से उन्होंने एक टांग पर गेंदबाजी की थी पहले TEST MATCH में और श्रेयस अय्यर का इंपॉर्टेंट विकेट निकाला था। अगर अय्यर टिक जाते, जो अट्ठाईस रन से हम हारे, you know match कहीं पर भी जा सकता था। अगर उनके बल्ले से रन आ जाता वो मैच जिता सकते थे भारतीय टीम के लिए। लेकिन जैक लीच का बाहर जाना, दो हज़ार इक्कीस में भी वो भारत के खिलाफ खेले थे और वो स्टार परफॉर्मर थे। उस सीरीज में इंग्लैंड की टीम को तीन एक से हमने हराया था, लेकिन जैक लीच को सबने सैल्यूट किया था, सबने उनकी तारीफ की थी जिस तरीके से दो हज़ार इक्कीस में गेंदबाजी की थी। और अभी भी इस साल भी उन्होंने अच्छी गेंदबाजी करके दिखाई थी पहले TEST MATCH में। हालांकि पूरा का पूरा मेला लूट करके चले गए टॉम हार्टली, लेकिन आप उनको इग्नोर नहीं कर सकते थे। लेकिन इंग्लैंड के लिए बड़ा झटका इसलिए क्योंकि जैक लीच तो हो गए बाहर DUSRE TEST MATCH से। शोएब बशीर को ये ज़रूर टीम में लेकर के आए, लेकिन वो क्या क्वालिटी गेंदबाजी करेंगे, कितने क्वालिटी गेंदबाजी करेंगे तो वक्त बताएगा। भारतीय टीम के लिए इससे अच्छा मौका नहीं होगा क्योंकि अगर you know दो युवा गेंदबाज इनके पास में होंगे, एक टॉम हार्टली होंगे, एक आपके शोएब बशीर होंगे, ये आपके युवा गेंदबाज होंगे, इनके खिलाफ में अगर team india के बल्लेबाज काउंटर करते हैं, अगर रन बना लेते हैं तो ऑब्वियसली बात है इस TEST MATCH में बहुत अच्छा मौका हमारे पास में होगा। हालांकि वाइजैक में टर्निंग ट्रैक के विकेट के बारे में कही जा रही है कि यहाँ पर पिच ज़रूर टर्निंग ट्रैक बनाई जाएगी, बट वाकई में भारतीय टीम जो है इस मैच में जीत दर्ज कर पाएगी DUSRE TEST MATCH में, उसके लिए आपको बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी क्रिकेट खेल करके दिखानी पड़ेगी। स्पिनर के खिलाफ में रन बनाना पड़ेगा। जैक लीच नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी team india को बहुत क्वालिटी क्रिकेट खेल करके दिखानी पड़ेगी। क्या भारतीय टीम उसके लिए तैयार है? थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। आपको क्या लगता है कि हम जीतने जा रहे हैं, जैक लीच के एब्सेंस में team india को फायदा है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।